साथियों आपको याद होगा, एंडिये की बैटर में हमने संकल पलिया था कि हम देश की गरीबी को गरीबों की ताकत से ही गरीबी को पनास करेंगे। इसलिए इन वर्षों में हमारा सबसे जाना जोर गरीबों को ससक्त करने पर रहा। हमने स्रम योगी को सनमान दिया, डिग्निटी और लेबर पर बल दिया, हमने गरीब को सुरक्षा का एसाथ दिया, हमने गरीब को ये विश्वात दिया कि आपके हर प्रयास के पीछे, NDA सरकार एक बरोसे मन साथी की तरह आपके साथ खड़ी है। जैसे किसान को अगर सही बीच और खाद पानी मिल जाए, तो वो पैदावर का रिकॉर्ड बना देता है। वैसे ही हमने गरीबों को सतक्त करने के लिए उन्हें हर संभव मदद की। इसका परिर्णम क्या आया। अभी नीती आयो की सबसे ताजा स्टड़ी आई है। इस स्टड़ी के मुताबिक 2015-16 के बाद के पाँच वर्सों में ही साड़े तेरा करोड लोग गरीबी रेखा से बहार आ गए है। इसके पूर्वा वर्ल बेंक की रिपोर्ट के सामने आया कि कैसे बहुत कम समय में ही 40-42 करोड लोगों ने गरीबी को परास्त किया है। आयमेप के मुताबिक Extreme Poverty याने अती गरीबी भी भारत में खत्म होने की कंगार पर है। यह आयमेप का रिपोर्ट कह रही है। साथियों, यहाँ NDA के आप सभी साथी तो जमीन से जुड़े लोग है। आप देखिये, जब किसी गरीब को पका घर मिलता है, तो यह सिर्फ एक छट की जरुवत पुरा नहीं करता है। बलकि यह उस परिवार को सुरक्षा कबच देता है, उसके सपनों को पंख देता है। जब गरीबों को बैंक लोन देने के लिए सरकार अपनी तरप से गारंटी देती है, तब उनको एक साथी मिलता है, एक सहारा मिलता है। और ऐसे में प्रगती के लिए, तरक्की के लिए उनके प्रयास दो गुने हो जाते हैं। जब गरीब को हम मुप्त इलाज का भरोसा देते हैं, तो उससे एक परिवार ही नहीं, बलकि उसके आने वाली पीडियों का भविश्य भी सुरक्षित हो जाता है। आप सभी जानते हैं कि पहले जब गरीब परिवार में बिमारी आती थी, तो उसके पास दो ही विकल्प होते थे। या तो अपनी आखों के सामने अपनों को जीवन के लिए संगर्ष करते देखें या फिर मकान, दुकान, खेत, खलिहान जो भी थोड़ा बहुत पास में हो उसे बेचें या गिर भी रखें। पीडी दर पीडी गरीब को गरीब रखने के इस कुछ चक्रों को भी एंडिये सरकार की अनेक योजनाओं ने तोड़ दिया है। गांदी जी से लेकर बाबा साब आमबेड कर और लोहिया जी तक सभी ने जिस सोश्यल जस्टिस की सामाजिक न्याई की अवधारा की थी। और मैं समता हूं हम जो कर रहे हैं वो यही सच्चा सोश्यल जस्टिस है, सामाजिक न्याई। NDA सरकार ने वोट बैंक की राजनीति को विकास वाद की राजनीति में बदला है। ये NDA सासन ही है, जिसमें छोटे किसानों, रहिडी पट्ली फुटपांत वालों को पहली बार मदद मिल रही है। हमारे विश्वकर्मा सात्यों को भी पहली बार ये विश्वास मिला है कि उनके लिए भी कोई सरकारी योजना बन सकती है। सात्यों, गरिबी से भारत की इस लड़ाई का एक और पक्षा है। आप सब ये भी जानते हैं कि पहले हमारी माताओ बहनों के नाम पर प्रॉपर्टी खरिंदे का चलन कमी था। वे एक प्रकार से घर के समाज के आर्थिक फैसलों से कटी हुई थी। देश की आधी आबादी और परिवार को चलाने वाली ताकत का जब ये हाल हो तो गरीबी से पार पाना आसान कैसे हो सकता था। अब जब बहनों के नाम बैंक अकाउंट खुले, उनके नाम पर घरों की रजिस्ट्री हुई, उनके नाम पर रण मिलने लगे, तो एक नया सामर्त समाज में पैदा हुआ, मुद्रा योज्रा की सबसे बड़ी लाभारती हमारी बहने है, स्टार्ट अप इंडिया की सबसे बड़ी लाभारती हमेरी बेटिया है, जो देश में नव करोड स्वयम सहायता समूँ बने हैं, उनकी सबसे बड़ी लाभारती गाउंबर रहने वाली दलीत, पिछडे आदिवासी समाज की बेहने हैं, मैं पिछडे जेनों मत्रपदेश गया था, एक आदिवासी गाउं मे गया था, वहां ये स्वयम सहात्या समूँ की आदिवासी बेहनों से मिलना हुआ, जितने समूँ ते उनकी अब तो हमेरी पहचान है, हम लगपती दीजी हैं, हमारा कारोवार इतना है, कि आज हम लगपती बन गए हैं, ये बहुत बड़ा परिवर्तन है साथियों, साथियों, एंडिये सरकार ने महिलाओं के कल्यार को, उनकी तकलीफ कम करने को सरवोच्च प्रात्विक्ता दिये हैं, जब घर में टॉयलेट बना, तो बहनों को सम्मान और सुरक्षा दोनों मिला, जब नल से जलाया, गैस का सिलेंडर आया, तो उनकी परेशानी कम हुई, उनके समय की बचत होई है, इस समय को वो अपने परिवार की आय बढ़ाने में उप्योग कर रही है, ये सिर्फ गरीबी से बहार निकलने का प्रयास नहीं है, बलकि विमेन लेट डेवलप्मेंट का रास्ता है, जिसे एंडिये ससक्त कर रहा है, आज डिफेंस से लेकर माइ देश को पहली आदिवासी महिला राष्पती देने का सौभाग्या एंडिये को मिला है,